नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम साउथ की फिल्म पुष्पा द राइज को रिव्यू करेंगे। आपको बताते चलें कि पुष्पा द राइज सिनेमाघरों में 17 दिसंबर को तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और हिंदी भाषाओं में रिलीज हुई है। वहीं 7 जनवरी को अमेजन प्राइम पर तमिल, कन्नड़, तेलुगु और मलयालम भाषाओं में रिलीज हो चुकी है। कोरोना महामारी के बावजूद इस फिल्म ने सिनेमाघरों में तीन सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा का बिजनेस किया है। यह फिल्म दो भागों में बनाई जानी है। फिल्म का पहला इंस्टॉलमेंट पुष्पा द राइज है। फिल्म का दूसरा भाग पुष्पा द रूल होगा, जिसकी शूटिंग फरवरी में शुरू होनी है। पुष्पा द राइज में मुख्य भूमिका Allu Arjun, Rashmika Mandanna, Fahadh Faasil, जगदीश भंडारी, Sunil, राव रमेश धनंजय, अनुसैया भारद्वाज, शांतनु और अजय घोष ने निभाई हैं। वहीं फिल्म का लेखन और डायरेक्शन Sukumar ने किया है। फिल्म की कहानी कुछ यूं है। पुष्पा एक लकड़ी काटने वाला मजदूर है। वह और उसके जैसे कई मजदूर रेड सैंडल यानी लाल चंदन की लकड़ी को तस्करों के लिए जंगल से काटते हैं। मार्केट में चंदन की लकड़ी की कीमत करोड़ों रुपए में है। रेड सैंडल के तस्करों ने एक सिंडिकेट बना रखा है। सिंडिकेट के मेंबर तय करते हैं कि सारे तस्कर मिलकर श्रीनू को चंदन की लकड़ी बेचेंगे। श्रीनू चंदन की लकड़ी को चाइना और जापान के खरीदारों को बेचता है। एक दिन डीएसपी गोविंदपा जंगल में रेड मारता है, लेकिन पुष्पा बड़ी होशियारी से चंदन की लकड़ी से लदा ट्रक पानी में छुपा देता है। डीएसपी के टॉर्चर करने पर भी पुष्पा ट्रक का पता डीएसपी को नहीं बताता है। इस घटना के बाद पुष्पा सिंडिकेट के मेंबर्स कोंडा रेड्डी के साथ पार्टनरशिप में तस्करी का बिजनेस करने लगता है। सिंडिकेट के मेंबर 200 करोड़ रुपए की चंदन की लकड़ी की डिलीवरी की जिम्मेदारी कोंडा रेड्डी को देते हैं। कोंडा रेड्डी यह जिम्मेदारी पुष्पा को देता है। इसी दौरान पुष्पा को पता चलता है कि श्रीनू चंदन की लकड़ी को सिंडिकेट से 25 लाख रुपए प्रति टन में खरीदता है और 1.5 करोड़ रुपए प्रति टन में बेचता है। इस बार पुष्पा खरीदारों से सीधे 1.5 करोड़ रुपए प्रति टन में लकड़ी का सौदा करता है। इस बात को लेकर कोंडा रेड्डी और श्रीनू में गैंगवार हो जाता है। इस गैंगवार में कोंडा रेड्डी सहित दोनों तरफ के कई लोग मारे जाते हैं। वहीं पुष्पा सिंडिकेट के मेंबर्स को विश्वास में लेकर चंदन की लकड़ी का बिजनेस अपने हाथ में ले लेता है। चूंकि Sukumar फिल्म के लेखक हैं, इसलिए उन्होंने फिल्म का डायरेक्शन अच्छे से किया है। कहानी पुष्पा को केंद्रित करते हुए लिखी गई है, इसलिए उन्होंने मुख्य कलाकार Allu Arjun पर ज़्यादा फोकस किया है। वहीं एक्टिंग की बात करें तो पुष्पा के किरदार में Allu Arjun ने कमाल की एक्टिंग की है। उनका दाढ़ी पर उल्टा हाथ फेरने का स्टाइल देखते बनता है। जब वे चलते हैं तो उनका एक कंधा झुका हुआ होता है। पूरी फिल्म में उनका कंधा झुका हुआ है, जरा सा भी एहसास नहीं होता है कि वे एक्टिंग कर रहे हैं। उनका यह स्टाइल रियल लगता है।
एक्टिंग के साथ बेहतरीन सिनेमेटोग्राफी और उम्दा एक्शन फिल्म में जान डाल देते हैं। एक्शन के सीन को अगर ठीक से ना फिल्माया जाए तो फिल्म में एक्शन नॉर्मल लगते हैं और दर्शकों को मज़ा भी नहीं आता है। फिल्म में एक्शन अच्छे हैं और उनका फिल्मांकन भी सही तरीके से किया गया है। जैसे Allu Arjun जब ट्रक लेकर भागते हैं तो ट्रक हवा में उड़कर चलती है, यह सीन देखने लायक है। वहीं पानी में बाइक से एक्शन के सीन और रेड सैंडल को पहाड़ की ऊंचाई से नदी में फेंकने के दृश्यों को बेहतरीन तरीके से फिल्माया गया है। फिल्म की अवधि की बात करें तो फिल्म करीब तीन घंटे की है। सिनेमा घरों की बात करें तो वहां पर एक साथ तीन घंटे फिल्म देखी जा सकती है, लेकिन लैपटॉप पर एक साथ तीन घंटे गुजारना मुश्किल है। रोमांस और फैमिली ड्रामा के दृश्य फिल्म को स्लो कर देते हैं, खासकर जब आप ओटीटी प्लेटफॉर्म पर फिल्म देख रहे हों तो इन दृश्यों को स्किप करने का मन करता है। इन दृश्यों को कम करके फिल्म को सवा दो घंटे की किया जा सकता था तो फिल्म और बेहतर होती। अगर मेरे डिसीजन की बात करें तो फिल्म एक बार देखने लायक है। फिल्म की कहानी बिल्कुल फ्रेश है। अभी तक इस विषय पर जितनी भी फिल्म बनी है वे सभी फिल्में कहीं ना कहीं वीरप्पन से इंस्पायर हैं, लेकिन पुष्पा की कहानी बिल्कुल अलग है जिसमें सिंडिकेट को दिखाया गया है। फिल्म में एक्शन और सिनेमेटोग्राफी बेहतरीन है, जिन्हें सिनेमाघरों में देखकर दर्शक रोमांचित हो जाते हैं। अगर आप पुष्पा को हिंदी में देखना चाहते हैं तो आपको सिनेमाघरों तक जाना पड़ेगा, जबकि अमेजन प्राइम पर इस फिल्म को आप तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषा में इंग्लिश सबटाइटल के साथ देख सकते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा इस वीडियो को शेयर करें।